ਆਪ ਸਰਕਾਰ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਹੈ ਤੇ ਉੱਥੇ ਹੀ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਦੇ ਲਈ ਇੱਕ ਵੱਡੀ ਖੁਸ਼ਖਬਰੀ ਹੈ। ਤੇ ਦੱਸ ਦਈਏ ਕਿ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਮੁੱਖ ਮੰਤਰੀ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਵੱਡਾ ਐਲਾਨ ਕੀਤਾ ਗਿਆ ਹੈ ਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਇੱਕ ਪੁੜੀ ਦੇ ਵਿੱਚ 6 ਰੇਵੜੀਆਂ ਰੱਖੀਆਂ ਗਈਆਂ ਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਮਹਿਲਾਵਾਂ ਦੇ ਲਈ 6 ਸੁਵਿਧਾ ਜਿਹੜੀਆਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਪ੍ਰਦਾਨ ਕਰਾਂਗੇ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕਿਹਾ ਗਿਆ ਕਿ ਮੁਫਤ ਬਿਜਲੀ, ਮੁਫਤ ਪੜ੍ਹਾਈ ਅਤੇ ਬੱਸਾਂ ਦਾ ਕਿਰਾਇਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਮੁਫਤ ਕਰ ਦਿੱਤਾ ਜਾਵੇਗਾ ਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਹੋਰ ਐਲਾਨ ਵੀ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਦੂਜੇ ਪਾਸੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਵੱਲੋਂ ਕੁਝ ਆਪਣੇ ਵਿਰੋਧੀਆਂ ਨੂੰ ਵੀ ਲਲਕਾਰਿਆ ਗਿਆ ਹੈ, ਤਿੱਖੇ ਨਿਸ਼ਾਨੇ ਸਾਧੇ ਗਏ ਨੇ ਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕਹਿਣਾ ਹੈ ਕਿ ਮੈਂ ਆਪਣੀ ਇਮਾਨਦਾਰੀ ਦਾ ਸਬੂਤ ਜ਼ਰੂਰ ਦਵਾਂਗਾ ਤੇ ਜਿਸ ਦੇ ਦੌਰਾਨ ਕੁਝ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੋਰ ਵੀ ਵੱਡੇ ਐਲਾਨ ਦਿੱਲੀ ਦੇ ਸਾਬਕਾ ਸੀਐਮ ਵੱਲੋਂ ਕੀਤੇ ਗਏ ਨੇ। ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਸੁਣਾਉਂਦੇ ਹਾਂ ਹੋਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਕੀ ਕਹਿਣਾ ਹੈ।
मैं प्रधानमंत्री जी को कहना चाहता हूं, ये छह रेवड़ी हैं और सातवीं रेवड़ी आने वाली है, आपको ये पैकेट मिलेगा। ये रेवड़ी जो है इसमें चीनी से बनती है रेवड़ी। ये चीनी तो जनता की है, इसमें जो तिल है वो तिल भी जनता का है, इसमें जो घी लगा वो घी भी जनता का है, इसमें जो इलायची डली इलायची भी जनता की है। मैं तो हलवाई हूं, मैंने ये सारा मिला के जनता की रेवड़ी बना के आपको दे दी। ये रेवड़ी मेरी थोड़ी है, तिल भी आपका, इसमें चीनी भी आपकी, इसमें तेल भी आपका, घी भी आपका, इसमें इलायची भी आपकी। ये रेवड़ी जनता का, ये तो भगवान का प्रसाद है। आज आप ये लेके जाओगे, जब ये पैकेट आपको यहां पे मिलेंगे, जब घर ले मिल गए सबको, ये पैकेट आप घर में ले जाके, आपके घर में पूजा घर होगा, वो है कि नहीं है, इसको जेब में डाल लेना, अभी खाना नहीं। घर में जाके पूजा घर में रख के पूजा करके इसकी भगवान के सामने, ये प्रसाद है, ये प्रसाद है, ये प्रसाद है। इस प्रसाद को पूजा घर में रख के इसका प्रसाद चढ़ा के फिर सबको बांट देना, घर के अंदर एक एक सबको बांट देना। मैं मोदी जी को कहना चाहता हूं, जनता से तिल इकट्ठा करके, घी इकट्ठा करके, चीनी इकट्ठी करके, गुड़ इकट्ठा करके मैंने रेवड़ी बना के जनता में बांट दी, प्रसाद बांट दिया। मोदी जी, आपने तो सारी की सारी मिठाई की दुकान उठा के अपने दोस्त को दे दी। आपने तो पूरी की पूरी मिठाई की दुकान उठा के अपने दोस्त को दे दी। ये गलत है। मेरा कसूर यह है, दिल्ली की एक भी रेवड़ी मैंने मोदी जी के दोस्त को नहीं लेने दी, एक भी रेवड़ी, सारी रेवड़ी मैंने आप लोगों को बांट दी।
इन्होंने दोस्तों पूरी प्लानिंग कर रखी है। ये बात जाके सबको बताना, इन्होंने पूरी प्लानिंग कर रखी है। अगर गलती से आपने दिल्ली में बीजेपी को वोट दे दिया तो ये डीटीसी अपने दोस्त को दे देंगे, बिजली कंपनियां अपने दोस्त को दे देंगे, दिल्ली जल बोर्ड अपने दोस्त को दे देंगे, दिल्ली के जितने सरकारी स्कूल हैं ये अपने दोस्त को दे देंगे, और दिल्ली के जितने सरकारी अस्पताल हैं ये अपने दोस्त को दे देंगे। फिर आप देख लेना आपका बसों का किराया कितना होगा, फिर आप देख लेना आपकी बिजली कितनी में। सबसे पहले ये फ्री बिजली बंद करेंगे। आज मैं जब गुजरात में जाता हूं, गुजरात के लोग पूछते हैं बीजेपी वालों से, जब केजरीवाल ने पंजाब में और दिल्ली में बिजली फ्री कर दी, तुमने क्यों नहीं करी? तो ये गुजरात में बिजली फ्री नहीं करते, अब ये दिल्ली और पंजाब में बिजली फ्री बंद करना चाहते हैं ताकि गुजरात के लोग आवाज ना उठाएं, ताकि यूपी के लोग आवाज ना उठाएं। तो अगर आपने गलती से इनको वोट दे दिया, आपकी फ्री बिजली है, छह की छह रेवड़ी आपकी खत्म हो जाएंगी, आपका सब खत्म हो जाएगा। आप लोगों को कहते हैं केजरीवाल चोर है, मोदी जी कहते हैं केजरीवाल चोर है। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, फ्री बिजली देने वाला चोर है कि बिजली महंगी करने वाला चोर है? बच्चों के लिए अच्छी शिक्षा देने वाला चोर है कि बच्चों की शिक्षा महंगी करने वाला चोर है? फ्री इलाज देने वाला चोर है कि सरकारी अस्पताल बंद करने वाला चोर है? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, पानी फ्री देने वाला चोर है कि पानी महंगा करने वाला चोर है? मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जनता में रेवड़ी बांटने वाला चोर है कि सारे देश को उठा के अपने दोस्त को बेचने वाला चोर है? मैंने चोरी नहीं की, इसलिए आज छाती चौड़ी करके मैं जनता के बीच में जा रहा हूं और कह रहा हूं कि अगर मैं ईमानदार हूं तो वोट देना, वरना वोट मत देना। इसलिए मेरे अंदर हिम्मत है यह कहने की, क्योंकि मैंने चोरी नहीं की। आज इतनी यहां पे, आज मैं जनता की अदालत में आया हूं। मैं आपसे पूछना चाहता हूं, जिन जिन लोगों को लगता है केजरीवाल ईमानदार है, हाथ खड़े कर दो। जिन जिन लोगों को लगता है मोदी जी ने केजरीवाल के खिलाफ गंदा षड्यंत्र रचा था, हाथ खड़े कर दो। मैंने केवल जनता के लिए काम किया है, मैंने अपने लिए कभी काम नहीं किया, मैंने अपने परिवार के लिए काम नहीं किया। आप देखोगे सारी पार्टियों के अंदर जब टिकट देने की बात आती है, एमएलए का टिकट, एमपी का टिकट, तो इनको अपने बच्चे याद आते हैं। आते हैं कि नहीं आते? इसका बेटा, इसका भाई, इसका बाप, इसकी पत्नी, इसका फलाना, इसका। मैंने अपने किसी रिश्तेदार को आज तक टिकट नहीं दी, मैंने कभी अपने बेटे को टिकट नहीं दी, मैंने आपके बच्चों को टिकट दिया, आपके बच्चों के लिए स्कूल बनवाए, मैंने हमेशा आपके बच्चों का ख्याल रखा है।
अभी जब दिल्ली का नया मुख्यमंत्री बनाने की बात आई, इन्होंने बीजेपी वाले ने खूब उछाला, केजरीवाल अपनी बीवी को बनाएगा मुख्यमंत्री, अपनी बीवी को बनाएगा। मेरी बीवी मुख्यमंत्री बनने के लिए बेताब नहीं है, हमने अपनी कार्यकर्ता को मुख्यमंत्री बनाया दिल्ली का।